आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। आज जो हमारा मुद्दा है वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस मुद्दे की जो गर्माहट है वो हमारे देश के धार्मिक सौहार्द को भी खराब कर रही है, साथ ही साथ हमारे देश की प्रतिष्ठा को भी खराब कर रही है। हमारे देश में जो राजनीतिकरण के बीच में भी जो एक अपनापन है उसको भी खराब कर रही है। साथ ही साथ जो लोग हैं जो भले ही राजनीति से जुड़े नहीं हैं पर हमारे देश की जनता है, और जब जनता के बीच में नेताओं के बयान आते हैं उल जलूल, तब जनता को भी लगता है कि हम ऐसे जनप्रतिनिधियों को क्यों संसद में पहुंचाते हैं, हम ऐसे जनप्रतिनिधियों को क्यों उस कुर्सी पर पहुंचाते हैं जहां के वो योग्य ही नहीं है। और साथ ही साथ इन घटनाओं से, इन बयानों से जो उन लोगों की मानसिकता भी साफ नजर आती है, तो, तो कहीं दूसरी तरफ इन बयानों से जो दर्द होता है, जो बयानों से जो तकलीफ होती है, बयानों से जो सियासी घमासान होता है और बयानों से जो आपसी वैमनस्य पैदा होता है, वो भी अपने आप में एक, एक दुखदाई व्यवस्था है, एक दुखदाई कारण है। और आज जो हमारा मुद्दा है वो इन्हीं बयान वीरों के ऊपर निर्भर है। बयानवीर इसलिए कह टर्म मैंने उपयोग किया, इसलिए मैंने शब्द उपयोग किया है, क्योंकि ये बयान वीर इसलिए कहे गए हैं कि ये बयान देते बड़े वीरता के बयान देते हैं, और बयान भी ऐसे देते हैं जिनका कोई सरोकार नहीं होता, जिनका कोई आधार नहीं होता है। और इन बयानों से जो आपसी सौहार्द है वो तो खराब होता ही होता है, और साथ ही साथ जो आपस में जो प्रेम और सौहार्द की भावना है वो भी चलती रहती है। तो कहीं कुछ बयान ऐसे भी होते हैं जिन बयानों के चलते देश की जो प्रतिष्ठा है वो भी खराब होती है। कुछ बयान वीरों की अभी हम जो चर्चा करने वाले हैं वो चर्चा इसलिए महत्वपूर्ण है कि उन बयान वीरों का जो हिसाब रहा है वो बड़ा खराब रहा है। अब यहाँ हम जो बात करने वाले हैं वो बात करेंगे कि किस तरह की बयानबाजी हमारे देश में होती रही है और किस तरह से बयानबाजी से लोगों को नुकसान भी हुआ है, और उन बयानों के चलते उनकी पार्टियों को भी सबसे बड़ा नुकसान हुआ है। अभी एक बयान भी चर्चा में है, वो है congress के नेता adhir ranjan chowdhury, जिन्होंने हाल में ही देश के राष्ट्रपति को लेकर एक विवादित बयान किया। वो माफी भी मांग चुके हैं। इसके बावजूद वो सियासी घमासान मचा हुआ है, क्योंकि बयान ही ऐसा था और कहा कि ऐसे शब्द गलती से निकल जाते हैं। क्यों निकल जाते हैं ये समझ से परे है। गलती से आप शब्द निकाल रहे हैं वो भी देश के प्रथम नागरिक के लिए, गलती से शब्द निकाल रहे हैं वो भी देश की तीनों सेना के प्रमुख के लिए, गलती शब्द निकाल रहे हैं देश, इस महान लोकतांत्रिक देश के सबसे बड़े पद के लिए अहम है। पर जो ये बयान वीरों का सिलसिला है ये congress में आज नहीं, ये पुराना है। और मैं आपको बता दूं कि जो बयान वीर congress के हैं तो कई बड़े नाम हैं।
जो अगर हम बात करें बयानवीरी congress की तो शशि थरूर का नाम भी है, जिन्होंने हाल में ही अयोध्या विवाद पर बड़ा बयान देते हुए कहा था कि एक अच्छा हिंदू अयोध्या में मंदिर चाहता ही नहीं है, राम मंदिर नहीं चाहता है। और ये बयान उन्होंने 2019 के समय दिया था। दूसरे बयानवीर की बात करूं तो गुलाम नबी आज़ाद की बात करूंगा तो इन्होंने जून 18 में जब कश्मीर में जवानों द्वारा आतंकियों को मारा गया था तब इन्होंने कहा था कि सेना आम लोगों की जान ले जा रही है, और ये बयान उन्होंने 2018 में दिया था। उसके बाद congress के ही नेता रहे जो अभी हाल में ही जो पंजाब में घटनाक्रम रहा, नवजोत सिंह सिद्धू, जिनका पाकिस्तानी प्रेम भी देखा जा सकता है, और इन्होंने 2019 में के पहले ही पाकिस्तान के जब नए नवेले पीएम इमरान खान बने थे, उनके शपथ ग्रहण समारोह में वो गए थे और वो वहाँ पर पाकिस्तान की तारीफ करके आए थे, जिसको लेकर congress की बड़ी खराब स्थिति बनी थी और congress को घेरने के लिए एक बड़ा मुद्दा bjp को मिल गया था। तो वहीं सैफुद्दीन सोज, इन्होंने जून 2018 में अपनी किताब के विमोचन के दौरान एक बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि कश्मीरियों की पहली प्राथमिकता आज़ादी पाना है। भाई भारत का अंग है और जैसे भारत आज़ाद है वैसे कश्मीर आज़ाद है, तो वहाँ किस तरह की आज़ाद सोच चाहिए, ये बात समझ के परे थी। तो वहीं एक पूर्व जो सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज रहे हैं और प्रेस काउंसिल ऑफ India के चेयरमैन भी रहे हैं, जस्टिस मार्कंडेय काटजू, जो भी अपने बयानों को लेकर चर्चा में बने रहते हैं। कभी वो बयान सनी लियोनी को लेकर बोलते हैं, तो कभी महात्मा गांधी को ब्रिटिश एजेंट बनाते हैं, कभी सुभाष चंद्र बोस को जापानी एजेंट बताते हैं, कभी आम आदमी पार्टी की शाजिया इल्मी को किरण बेदी से बेहतर बताते हैं, तो कभी सलमान रुश्दी को जो एक वरिष्ठ लेखक है उनको औसत दर्जे का लेखक बताते हैं। कभी वो बताते हैं कि 90% भारतीय बेवकूफ़ होते हैं और धर्म के बहकावे में आ जाते हैं, तो कभी बोलते हैं कि क्रिकेटर और फिल्मी सितारों को भारत रत्न देना भी उनके सम्मान, भारत रत्न का सम्मान का मजाक उड़ाना है। तो कहीं वो अपनी सरकार पर ही निशाना साध लेते हैं, कभी वो किसी मीडिया कर्मी की गिरफ्तारी पर विरोध करते हैं, तो बयानबाजी अपनी करते रहते हैं। इसके अलावा जो अभी हाल का बयान है adhir ranjan chowdhury का, इसको लेकर भी घमासान मचा हुआ है। और adhir ranjan chowdhury केवल इस बयान को लेकर चर्चा में नहीं है, क्योंकि adhir ranjan chowdhury इससे पहले भी जब कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाया गया था तब सरकार को अन्य देशों से प्रतिक्रिया मिल रही थी और अन्य देशों ने कहा था कि भारत का आंतरिक मामला है, तो वहीं adhir ranjan chowdhury ने कहा था और इसको लेकर congress अफर में भी आ गई थी कि ये आंतरिक मामला कैसे हो सकता है जब 1948 से संयुक्त राष्ट्र संघ इसको मॉनिटर कर रहा है।
इसके अलावा जब एनआरसी की बात चल रही थी, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप की, तब भी उन्होंने कहा था कि बड़ा बयान दिया था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री बाहरी हैं, ये दोनों ही बाहर से आए हैं और ये दोनों बाहरी व्यक्ति हैं, इनका रजिस्टर कैसे होगा। उसके बाद अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाने को लेकर भी तमाम तरह की उन्होंने बयानबाजी की। इसके अलावा 2019 में धन्यवाद प्रस्ताव की चर्चा के दौरान उन्होंने पीएम पर बड़ी टिप्पणी कर दी थी। उन्होंने कहा था इंदिरा गांधी को गंगा, तो पीएम मोदी को भी गंदी नाली के तक का बटा डाला था। इसके अलावा यहाँ तक कि वो congress के नेता, हालांकि अब नहीं रहे congress में, कपिल सिब्बल, उनको लेकर भी बड़े बयान देते रहते हैं। तो जो बयान देने की परंपरा है ना, ये बहुत नई नहीं है, ये पुरानी है। कभी बयान संसद में दिया जाता है, कभी बयान राज्यसभा सांसदी में दिया जाता है, कभी बयान विधानसभा में दिया जाता है, कभी बयान रोड पर दिया जाता है, कभी बयान चर्चाओं में दिया जाता है, तो कभी बयान सार्वजनिक रूप से दिया जाता है। और बयान का केवल और केवल एक ही नुकसान होता है, वो होता है आपसी सौहार्द खराब होना और वैमनस्य बढ़ना। अगर हम बात करें कि वैमनस्य के, अभी आपने देखा कि ज्ञानवापी अभी विधानसभा चुनाव जो भी हुए थे पांच राज्यों में, उसके बाद जिस तरह से एक धार्मिक राजनीति गर्म हो गई थी, धार्मिक राजनीति कैसे गर्म हो गई थी कि कहा जा रहा था कि जो राजनीति है वो धार्मिक मुद्दों पे हो रही है। ज्ञानवापी सिंगार गौरी मंदिर का विवाद आ गया, तो वहीं एक याचिका दाखिल की गई कि जो ताजमहल है वो तेजो महल है, उसके जो बंद कमरे उसको खोला जाए। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने उस पर कटाक्ष करते हुए उस पर याचिका खारिज कर दी थी। तो वहीं कुतुब मीनार है कि विष्णु स्तंभ है, इस पर भी चर्चा चल रही थी। कहा जा रहा था कि वहां पर कुछ ऐसे अवशेष मिले हैं कि जो बताते हैं कुतुब मीनार नहीं है, विष्णु स्तंभ है। और चौथा महत्वपूर्ण चर्चा थी, वो चर्चा थी श्री कृष्ण जन्मभूमि और ईदगाह की, जिसकी अभी भी सुनवाई चल रही है। ज्ञानवापी श्रृंगार गौरी मंदिर की अभी भी सुनवाई चल रही है। और जब ये मामला चर्चा में था तो ए I am I am के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी, जो कि हैदराबाद से सांसद भी हैं, वो भी कई तरह के बड़े-बड़े बयान दे रहे थे। वो भी बयान वीरों में एक है। वो बयान दे रहे थे कि हमको बाबरी छीन ली गई, पर अब ज्ञानवापी हम नहीं छीनने देंगे। जो गलती पहले हुई अब वो गलती दोबारा नहीं होगी। इस तरह के बयान से जो आपसी सौहार्द होता है वो खराब होता है, वैमनस्य बढ़ता है। भाई जो बाबरी मस्जिद और श्री राम मंदिर का जो मामला था वो सुप्रीम कोर्ट में गया था। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद इस मामले का पटाक्षेप हुआ था और सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद ही वहां पर मंदिर का निर्माण शुरू हुआ।
और इस आदेश को हिंदू और मुस्लिम दोनों वर्गों ने इसको स्वीकार किया था, शहर स्वीकार किया था। तो यहाँ पर बाबरी मंदिर, बाबरी मस्जिद छीनने की बात कहाँ से आई? इसके बाद उनका कहना था कि ज्ञानवापी मस्जिद और सिंगार गौरी मंदिर का विवाद जानबूझ के बनाया जा रहा है और ये bjp की सोची समझी रणनीति है और अब हम ऐसा नहीं होने देंगे। और वो बयान चलते चलते जब वो सियासत गरमाई और ज्ञानवापी मुद्दा गरमाता चला गया, उसी मुद्दों में गरमाते के चलते जो भाजपा की प्रवक्ता हैं नुपुर शर्मा जो रही हैं, अब निष्कासित कर दी गई छह साल के लिए, और उन्होंने एक पैगंबर मोहम्मद साहब पर बड़ा बयान दे दिया और जिसके चलते क्या स्थिति देश में रही, क्या उत्तर प्रदेश में रही, ये सबको जग जाहिर है। यहाँ तक कि स्थिति ये बन गई थी कि ओआईसी संगठन कि जो इस्लामिक देश संगठन है, उसके देशों ने, तमाम देशों ने भारत से जवाब तक मांग लिया था और अपनी नाराजगी जाहिर की थी। यानी इसकी चर्चा वैश्विक स्तर पर हुई थी और कहा गया था कि ये गलत है, इस तरह के बयानबाजी गलत है, नाराजगी जताई थी उन्होंने अपनी। हालांकि भारत की तरफ से जवाब दे दिया गया था कि हमने कार्रवाई की है और एफआईआर भी तमाम नुपुर शर्मा के खिलाफ की गई है। भारतीय जनता पार्टी ने उनको छह साल के पार्टी से निष्कासित कर दिया है, पर इसके बावजूद ये आग जल बढ़ती रही और इस आग के बढ़ते तीन जून, दस जून, सत्रह जून, चौबीस जून को हमारे देश में माहौल खराब रहा। उत्तर प्रदेश में कानपुर में तीन जून को उपद्रव शुरू हुआ, आगजनी हुई। उसके बाद कई तरह के आपने देखा कि माहौल खराब करने की कोशिश की गई और केवल उत्तर प्रदेश नहीं, उत्तर प्रदेश के कुछ जिलों तक ही सीमित था, तो वहीं रांची, झारखंड, राजस्थान, उत्तराखंड और गुजरात तमाम राज्यों में इसकी जो गर्माहट पहुंची थी और वहां पर कड़ा बल प्रयोग करना पड़ा और कुछ लोगों की जान भी गई, सरकारी संपत्ति को नुकसान भी पहुंचाया गया। और यहाँ तक कि उत्तर प्रदेश में योगी सरकार ने कोई सौहार्द खराब ना हो, वैमनस्य ना हो, कोई दिक्कत ना हो, इसके लिए तैयारी भी की और कहा गया कि चूंकि जुमे के बाद ऐसी स्थिति बनी थी दो, दो तीन बार से, इसे जुमे की नमाज को लेकर पूरी तरह से चाक चौबंद व्यवस्था की गई, ड्रोन से निगरानी करी गई, पुलिस बल लगाया गया कि आपसी व्यवहार की गंगा जमुनी संस्कृति का हमारा देश में किस तरह की धार्मिक भावनाएं पनप ना पाएँ और चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, कोई भी किसी भी भाई बंधु को दिक्कतें ना हो। इतनी तैयारी करनी पड़ी थी। और बयान नुपुर शर्मा वाला, हालांकि बयान के चलते उन्होंने अपनी माफी भी मांगी थी, पर उसके बावजूद इस बयान पर जिस तरह से राजनीतिकरण हुआ, इसमें पीएफआई भी सामने आई, इसमें बड़े-बड़े जो संगठन है इस्लामिक वो भी सामने आए और जब इस मामले को लेकर किसी के समर्थन किया गया तब राजस्थान में एक सामाजिक गरीब टेलर जो बहुत बड़ा टेलर नहीं था, जिसकी छोटी छोटी दुकान थी, उसकी हत्या भी कर दी जाती है, कन्हैया लाल, जिसको लेकर लगातार सरगर्मी चलती रही और सियासत तेज रही। हालांकि सरकार द्वारा उन लोगों को पकड़ भी लिया गया, सरकार द्वारा कार्रवाई भी की गई और साथ ही साथ जो आर्थिक सहायता है, नौकरी सहायता है, वो भी उसके परिवार को दी गई। पर कहीं ना कहीं जो मामला था उसकी एक ही एक जड़ थी, वो थी बयानबाजी। यहाँ बयानबाजी के नुपुर शर्मा नहीं करती हैं, यहाँ बयानबाजी हर वो इंसान करता है जिसकी अपनी राजनीतिक समझ अलग होती है और जो अपने बयानों को लेके ही चर्चा में बना रहना चाहता है। चाहे उस बयान से हमारी देश की वैश्विक निंदा हो, चाहे उस बयान से हमारे देश को नुकसान हो, चाहे उस बयान से आपसी सौहार्द खराब हो, चाहे उस बयान से वैमनस्यता फैले और चाहे उस बयान से गंगा जमुनी तहजीब को ठेस पहुंचे। पर यहाँ पर केवल केवल अपना राजनीतिक रसूख बढ़ाना है, अपना राजनीतिक उल्लू सीधा करना है और अपने आप को चर्चा में बनाए रखना है, जो कि हमारे असदुद्दीन ओवैसी साहब, शशि थरूर साहब, adhir ranjan chowdhury साहब और अभी हाल में ही आपने देखा जिस तरह से ओम प्रकाश राजभर और अखिलेश यादव के बीच बयानबाजी का दौर जारी है, जहां पर ओम प्रकाश राजभर जो कि 2022 के चुनाव में समाजवादी पार्टी के साथ थे, मजबूरी चुनाव लड़ा, मेहनत से चुनाव लड़ा और अब वो लगातार जब अखिलेश यादव, सपा प्रमुख अखिलेश यादव पर बयानबाजी करते रहे कि एसी से बाहर निकले, रोड पर जाए, मेहनत करें, धरातल पर उतरे, तो उसके चलते भी उनके बीच में सियासी जो एक ताना बाना बना था वो टूट गया। जो गठबंधन था वो लगभग लगभग अलग होने की राह पर है और अब दोनों ही पार्टी के नेताओं की तरफ से, प्रवक्ताओं की तरफ से तमाम तरह के राजनीतिक बयान आते रहते हैं कि बयानबाजी ही जड़ है कि जिसके चलते राजभर और अखिलेश यादव का जो गठबंधन था सपा का और सुभाषपा का, उस पर आंच आई। क्योंकि जहां यशवंत सिन्हा के लिए आयोजित रात्रि भोज में उनको नहीं बुलाया गया राजभर को, वो उनकी पीड़ा थी। उसके बाद वो droupadi murmu के जो के लिए जो भोज रखा गया था मुख्यमंत्री आवास में, वो वहाँ गए थे, उसकी चर्चा रही। तो वही बयानबाजी के चलते भी जिस तरह से हम लोगों ने देखा कि लोगों का ये कहना था कि अगर कोई हमें सम्मान नहीं देगा तो हम उसके साथ नहीं रहेंगे। तो कुल मिला के जो मामला है वो बयानबाजी का है कि जब बयानबाजी करेंगे, जब आप गलत बोलेंगे, जब आप किसी के ऊपर कटाक्ष करेंगे निश्चित रूप से उससे भी वैसी ही प्रतिक्रिया आपकी रहेगी, क्योंकि क्रिया प्रतिक्रिया का नियम यहाँ पर स्पष्ट रूप से लागू होता है। जैसा आप बोलेंगे वैसा भी आपको उल्टा मिलेगा भी, चाहे वो कटाक्ष वाणी से हो, चाहे वो कटाक्ष वीडियो के माध्यम से हो, चाहे वो कटाक्ष ट्वीट के माध्यम से हो, पर जैसा बयान आप करेंगे कि ट्वीट भी एक बयान का साधन है, जैसा आप बोलेंगे वैसा ही आपको जवाब भी मिलेगा।
पर इन बयान वीरों के बीच में एक बात स्पष्ट है कि हमको अपनी राजनीति बढ़ानी है, हमको अपनी पार्टी का पक्ष रखना है, पर हमको ये बात याद रखनी है कि हमारी वाणी से ऐसे शब्द ना निकलें जिससे हमारे देश के प्रथम नागरिक को तकलीफ हो, जिससे हमारे देश की प्रतिष्ठा खराब हो, जिससे हमारे देश का आपसी सौहार्द खराब हो, जिससे हमारे देश में धार्मिक राजनीति चरम पर हो जाए, जिससे हमारे देश में लोगों की सोच बदले, जिससे हमारे देश में जो माहौल है वो बदल कर वैमनस्य में फैल जाए, जिससे हमारे देश में जो आपसी मोहब्बत है, प्रेम है, जो उसकी खूबसूरती उस पर ठेस पहुंचे। राजनीति अच्छी बात है, अपनी पार्टी का पक्ष रखनी है अपनी बात है, अपनी बात अपनी रखना अच्छी बात है, क्योंकि ये अधिकार आपका देश का संविधान बोलता है, ये आपकी स्वतंत्रता की अभिव्यक्ति का अधिकार है। इसके लिए संविधान ने आपको अधिकार दिए हैं, पर अधिकारों के चलते आपको ये भी याद रखना है कि अधिकारों की आड़ में आप कुछ ऐसी बात भी ना बोले जिससे हमारे देश की जो प्रतिष्ठा है वो वैश्विक स्तर पर खराब हो, हमारे देश का जो कद है, जो हम विश्वगुरु बढ़ने की तरफ बढ़ रहे हैं, उसको नुकसान नुकसान पहुंचे, हमारे देश के जो नागरिक हैं उनके बीच में हमारी छवि खराब ना जाए, और हमारे देश में जो भी तहजीब है, जो भी धर्म है, जो भी संप्रदाय है, उन सभी की इज्जत, उनका सबका सम्मान बना रहे, क्योंकि सभी धर्मों का सम्मान करना भी हमारे देश की एक परंपरा रही है। भारत धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है और इस राष्ट्र में सभी धर्मों को उतना ही समान अधिकार और समान सम्मान प्राप्त है जितना भी किसी भी धर्म को हो, चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो। तो ये हमारे नेताओं का कर्तव्य है कि धार्मिक बयानबाजी को कम करें। जितनी धार्मिक बयानबाजी आप कम करेंगे उतना माहौल भी साफ रहेगा, और साथ ही साथ तमाम ऐसे नेता जो कि समय पर समय पर बयान देते रहते हैं, एक दूसरे पर कटाक्ष करते रहते हैं, तो ऐसे कटाक्षों से दूर रहना है। हमें ऐसे कटाक्षों से अपने आप को बचाना है, क्योंकि अगर हम कोई कटाक्ष करते हैं अपने देश के किसी नेता पर तो कहीं ना कहीं उसका जो वैश्विक असर है वो विश्व में ही पड़ता है, छवि खराब होती है। आने वाले समय में वो नेता हमारे देश में किस पद पर विराजमान होता है इसका भी नुकसान होगा अगर हम उसके लिए बयानबाजी करते रहेंगे। इसलिए हमको समय अनुसार अपनी भाषा शैली पर संयम रखना है और देश की आन बान शान को ध्यान में रखते हुए अपने बयान देने हैं, और साथ ही साथ ये भी देखना है कि जो बयान दे रहे हैं वो किसके लिए दे रहा है, चाहे वो देश का प्रथम नागरिक हो, चाहे राष्ट्रपति हो, चाहे सामान्य नागरिक हो, चाहे जनता का नौकर हो और चाहे सामाजिक प्रतिनिधि हो। हमको अपनी लय में रखना है, हमको अपने बयानों पे अंकुश रखना है और ऐसे बयान नहीं देना है जिससे हमारे देश की जो लोकतांत्रिक छवि है उसको नुकसान पहुंचे और जो सामाजिक छवि है उसको खराब करते हुए वैमनस्य फैल पाए। हमारा देश गंगा जमुनी तहजीब का देश है और यहाँ पर सभी धर्मों को सम्मान प्राप्त है और साथ ही साथ सभी लोगों का यहाँ पर एक अपना कद है और सभी का सम्मान करना, सभी के पद की प्रतिष्ठा रखना, ये हमारा धार्मिक कर्तव्य है, ये हमारा मौलिक कर्तव्य है और अपने इस कर्तव्य को हमको पूरा करना है। खासतौर से जो राजनेता हैं उनको इस कदम, इस दिशा में एक सोच स्थापित करनी पड़ी और कोशिश करनी होगी कि हम कभी उल जलूल बयान नहीं देंगे, हम कोई धार्मिक बयान नहीं देंगे, पार्टी के पक्ष जरूर रखते नजर आएंगे, पर इस तरह के बयानबाजी से देश को ठेस पहुँचती है, इसको हम नहीं पहुँचाएंगे।
तो आज की बात अपने देश की इतना ही। अगली बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। नमस्कार।
अस्थमा हो या फिर अर्थराइटिस, डायबिटीज हो या कोई और डिसऑर्डर, आपको मिलेगी सेहत से जुड़ी हर जानकारी। एक्सपर्ट देंगे अपनी राय। हेल्थ मंत्रा शनिवार और रविवार शाम छह बजे सिर्फ प्राइम टीवी पर।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।